नमस्कार, good morning, welcome to Agriculture Vision students. आज जो आपके लिए क्लास लेकर आए हैं Agriculture Vision के ऊपर, वो क्लास है mathematics में साधारण ब्याज। देखिए, जब interest की बात करते हैं, ब्याज की बात करते हैं, ब्याज होता है दो तरीके का, एक होता है साधारण ब्याज, एक होता है चक्रवृद्धि ब्याज। आज हम जिसकी बात करने जा रहे हैं वो है साधारण ब्याज। इसी के कुछ प्रश्न हैं मेरे सामने। सबसे पहले देखिए साधारण ब्याज को किस तरीके से निकालते हैं। साधारण ब्याज इंग्लिश में कहते हैं simple interest. Simple interest यानी P R T upon hundred, ये फार्मूला होता है simple interest का। पी का मतलब principal यानी जो अमाउंट ब्याज पे दिया गया है, आर का मतलब rate यानी जो दर जिससे ब्याज लगता है, कितने प्रतिशत लगता है, टी का मतलब होता है time, जितने समय के लिए दिया गया है सबको भाग देना है सौ से, हंड्रेड से। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया साधारण ब्याज। मूलधन दर समय बटा सौ, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ। इस, इसी तरह से देखिए ये कुछ प्रश्न लिखे हैं मैंने, पांच प्रश्न हैं, लेवल बढ़ता जाएगा क्वेश्चन बाई क्वेश्चन। यदि चार रुपये पचास वर्ष बाद, यानी जो पैसा दिया जाता है उसको कहते हैं principal या मूलधन, पचास वर्ष बाद यानी जो साल में महीने में जो दिया जाएगा वो होता है टी या समय, और दस रुपये हो जाते हैं, यानी जो आपका principal है वो इस अमाउंट में कन्वर्ट हो जाता है दस रुपये में। इसको कहा जाता है मिश्र धन, यानी ब्याज और मूलधन मिलकर के मिश्र धन बन जाता है। तो साधारण ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। सबसे पहले देखिए दस रुपये हो जाते हैं तो ब्याज निकालेंगे कि ब्याज कितना लगा है। ब्याज निकालने के लिए आपको मिश्र धन कितना है दस, आपने दिया कितना था चार रुपया, तो ब्याज कितना हो गया छः रुपया, छः रुपया ब्याज हो गया। अब इसको वही फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, पी आर टी बटा सौ। अब पी आर टी बटा सौ बराबर आई यानी interest, interest आ गया हमारे पास छः रुपया है, तो छः बराबर पी क्या है चार, आर क्या है अपने को निकालनी है, और समय कितना है पचास बटा सौ। पचास से सौ डिवाइड हो जाएगा दो, दो से चार डिवाइड हो जाएगा दो, दो आर बराबर छः, दो आर बराबर छः, तो आर बराबर हो जाएगा छः बटा दो तीन। आपकी जो दर है वो आ गई तीन प्रतिशत। अब समय वर्ष में है तो ये वार्षिक हो गया, या आपको पहले से मेंशन किया होता है कि अगर मासिक नहीं दे रखा तो इसका मतलब है दर वार्षिक ही निकालनी है। वह मूलधन बताइए जो 100% मासिक दर से 210 रुपये मासिक साधारण ब्याज अर्जित कर सकता है। ये देखिए मासिक दर है और मासिक ही ब्याज है, यानी यहाँ पे कन्वर्ट नहीं करना है। दर वार्षिक हो, समय मास में हो तो समय को कन्वर्ट किया जाएगा वर्ष में, दर मासिक हो, समय वार्षिक हो तो वर्ष को कन्वर्ट किया जाएगा मास में। ये लेकिन यहाँ पे कोई कन्वर्जन नहीं है क्योंकि ये भी मासिक है और ये भी मासिक है। तो सबसे पहले 210 रुपये का साधारण ब्याज, तो आई हमारा हो गया 210, आई बराबर पी, पी अपने को निकालना है seven into one upon hundred. ये रहेगा कि सेवन पी अपॉन हंड्रेड हो गया, ये आपका हो गया सेवन पी अपॉन हंड्रेड, क्योंकि मासिक ब्याज अर्जित कर रहा है यानी एक महीने का निकालना है और दर भी मासिक है, तो एक महीने में दो सौ दस रुपये ब्याज कितने रुपए का हो सकता है। तो देखिए ये हमने निकाला सेवन पी अपॉन हंड्रेड हो गया। अब सेवन पी को निकालने के लिए हंड्रेड को यहाँ लाएंगे, ये हो जाएगा multiply twenty one hundred, P equal to three hundred rupees, यानी तीन सौ रुपये के ऊपर सात प्रतिशत अगर मासिक ब्याज लगाया जाए, सात प्रतिशत मासिक ब्याज अगर तीन सौ रुपये के ऊपर लगाया जाए, आ, सॉरी इक्कीस हज़ार होता है, ये इधर डबल जीरो है, यहाँ डबल जीरो करेंगे इक्कीस तीन हज़ार, ये मैं सोच रहा था इतना कैसे बढ़ गया। तो तीन हज़ार रुपये के ऊपर अगर सात प्रतिशत मासिक दर से ब्याज लगाया जाए तो आपको दो सौ दस रुपये ब्याज मासिक प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, यदि छह सौ साठ रुपये छः वर्ष बाद छह सौ चालीस हो जाते हैं, सबसे पहले वर्ष वगैरह को बाद में देखेंगे, सबसे पहले देखना है ब्याज कितना बना। छः वर्ष बाद कितने हो गए, छः सौ चालीस माइनस चार सौ साठ, चार सौ साठ रुपये आपने दिए थे, छः सौ चालीस हो गए, जो बढ़ा है वो क्या है, साधारण ब्याज है। तो साधारण ब्याज इसमें से निकालेंगे तो कितना हो गया, साधारण ब्याज हो जाएगा एक सौ अस्सी रुपये। साधारण ब्याज हो गया आपका एक सौ अस्सी रुपये। तो दो वर्ष बाद कितना था, अब देखिए सबसे पहले छः वर्ष का निकालना पड़ेगा। छः वर्ष के से आपको दर निकल जाएगी, उसके बाद पता चल जाएगा कि दो वर्ष बाद में ये रुपया कितना था। तो अब देखिए छः वर्ष की जब बात की है तो ये जो ब्याज है आपका ये है छः वर्ष का, तो एक सौ अस्सी बराबर चार सौ साठ इंटू छः इंटू are बटा सौ।
एक जीरो से गया एक जीरो, ये हो जाएगा आपका 1800 बराबर, 1800 बराबर 36 और 27। आर, आर निकालना है तो 1800 में भाग दे देंगे 276 का, 1800 में दो सौ छिहत्तर का भाग दे देंगे। 2 से चला जाएगा दोनों तरफ, आ, 3 से चला जाएगा सबसे पहले ही, 3 से ये गया और 3 से ये गया, राइट। एक बार फिर 2 से चला जाएगा, 46। ये आ गई आपकी rate 150 अपॉन 23, यहाँ से आगे आपका भाग नहीं जाएगा। तो इसको करने के लिए एक बार इसको हम अपॉन में ही रख लेते हैं, सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है आपको। अब निकालना है 2 साल बाद में कितना था, तो 2 साल बाद में निकालना है तो 460 into two into one fifty by twenty three into hundred. ये देखिए 23 से ये सीधा चला जाएगा, 20 हो गया। मतलब क्वेश्चन कोई भी दिया जाता है ना, उसमें अगर आपका अपॉन में आता है तो जब तक फाइनल सॉल्यूशन नहीं निकले तब तक पॉइंट में कन्वर्ट नहीं करना है, क्योंकि उसका कोई ना कोई रिलेशन कहीं ना कहीं निकलेगा। यहाँ इसका ये रिलेशन निकल गया है, ये यहाँ से अपना 23 गायब हो गया है, 0 से 0, 2 से गया 5 और 5 से गया 3। ये देख लीजिए कितना हो गया 60। इस interest rate से 2 साल बाद में ब्याज कितना हो गया था, 60 रुपये। अब 60 रुपये ब्याज था, इसके अंदर 60 जोड़ेंगे तो 2 साल बाद में आपका रुपया कितना हो गया था, 520 रुपीज़, 520 रुपया आपका हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, कोई मूलधन 3 वर्ष बाद इसका 7/4 गुना हो जाता है, ब्याज की वार्षिक दर बताइए। अब इसको आप चाहो तो एक्स मान लो, आप चाहो तो 100 मान के भी किया जा सकता है। जैसे कि, लेकिन मानना तो पड़ेगा क्योंकि हमें निकालना क्या है, मूलधन। तो हमें निकालना है माना कि मूलधन बराबर 100 रुपया। मूलधन हमने कितना मान लिया यहाँ पे, 100 रुपये आपने मूलधन मान लिया। 3 वर्ष बाद 7/4 गुना हो जाता है, तो हम लिखेंगे 7/4 गुना, 7/4 गुना जब हो जाएगा तो हो जाएगा 700/4।
सात सौ बटा चार रुपये हो गया, राइट। तो सात सौ बटा चार रुपया ये आपका हो जाता है तीन वर्ष बाद। अब ब्याज कितना रहेगा? ब्याज सात सौ बटा चार माइनस सौ बटा एक, ये आपका आ जाएगा तीन सौ बटा चार। तीन सौ बटा चार यानी seventy five rupees. Seventy five rupees हो गया आपका interest. अब इस interest को कितने साल का है ये आपने निकालना है। सेवेंटी फाइव रुपीज़ हो गए, तीन साल का interest है तो सेवेंटी फाइव पी क्या है हमारा सौ, आर हमें निकालना है, time है तीन साल बटा सौ, आर निकल जाएगा आपका twenty five percent. Twenty five percent yearly जो है वो आपका interest rate आएगा। कितने समय में रुपये पच्चीस रुपये सैंतीस हो जाएगा यदि साधारण ब्याज की दर सोलह प्रतिशत है। यहाँ आपको निकालना है समय, पच्चीस का हो जाएगा सैंतीस। तो सबसे पहले हमने निकालना है ब्याज। ब्याज क्या रहेगा? ब्याज रहेगा सैंतीस माइनस पच्चीस बराबर बारह। बारह रुपया ब्याज कितने समय में हो जाएगा ये हमें पता करना है। तो हम लिखेंगे बारह बराबर पी आर टी। पी क्या है हमारा पच्चीस रुपया, आर है सोलह प्रतिशत, टी आपको निकालना है बट्टा है सौ, पच्चीस चौका सौ, चार से गया चार, चार टी बराबर बारह, तो टी बराबर बारह बटा चार बराबर तीन। अब देख लीजिए ये आ गया आपका तीन वर्ष। ये इस तरीके से साधारण ब्याज के जितने भी प्रश्न हैं उनको आप बड़ी ही आसानी के साथ हल कर सकते हैं। फार्मूला ये रहेगा, अगर आप इंग्लिश में पढ़ रहे हैं पी आर टी बटा हंड्रेड simple interest, और साधारण ब्याज के रूप में हिंदी में पढ़ रहे हैं तो मूलधन दर समय बटा सौ। कन्वर्ट करने का एक तरीका होता है, कई बार कहते हैं मास को वर्ष में कन्वर्ट करो। मास को जब वर्ष में बदलते हैं तो सबसे पहले ये देखना पड़ेगा एक वर्ष में आपके मास होते हैं बारह, एक वर्ष में मास बारह होते हैं, ठीक है। एक वर्ष में जब मास बारह होंगे तो अब इसमें आपको ये पूछ लेता है कि तीन माह, तो तीन माह को वर्ष में जब बदलोगे तो तीन बटा बारह हो जाएगा, सात माह तो सात बटा बारह हो जाएगा, नौ माह तो नौ बटा बारह हो जाएगा। इस तरीके से मास को आप वर्ष में बदल सकते हैं।
और वर्ष को बदलना है मास में तो 12 से गुणा हो जाएगा। अगर 3 वर्ष है तो मान लीजिए 36 माह हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी interest rate होती है उसके हिसाब से कन्वर्जन करके और ब्याज के जितने भी प्रश्न हैं इनको बड़ी ही आसानी के साथ बिना कोई गलती किए हल किया जा सकता है। Thank you, have a nice day. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दबा दें बेल आइकन, जिससे कि आने वाले समय में हम आपको और भी इसी तरीके की अच्छी-अच्छी क्लास हर सब्जेक्ट के अंदर देते रहें। धन्यवाद।